और इसी बीच एक बड़ी खबर हमें मिल रही है जम्मू से। वहां पर आतंकी साजिश को नाकाम कर दिया गया है। शेरपुर इलाके में आई ई डी बरामद किया गया है। नाले पर बने पुल के नीचे यह आई ई डी मिला है। सांबा कठुआ बॉर्डर पर संदिग्ध बैग मिला है और इसमें आई ई डी मिला है।
शेरपुर इलाके में जहां आई ई डी बरामद किया गया है, नाले पर बने पुल के नीचे आई ई डी बरामद किया गया है। एक बड़ी आतंकी मंशा जिसे नाकाम किया है। सांबा कठुआ बॉर्डर पर संदिग्ध बैग बरामद। जम्मू कश्मीर में कठुआ में जहां नाले के पास एक नदी, जहां पर पुल के नीचे एक बैग बरामद होता है। जम्मू में जहां आतंकी साजिश को नाकाम किया गया है। शेरपुर का वो इलाका जहां पर आई ई डी बरामद हुआ, एक संदिग्ध बैग बरामद हुआ। इस बड़ी मंशा को सेना की टीम ने नाकाम कर दिया है। एक पुल के नीचे आई ई डी बरामद किया गया है, बैग मिला, संदिग्ध बैग जिसमें सामान था संदिग्ध। सांबा कठुआ बॉर्डर पर आई ई डी उस बैग से बरामद। और देखिए एक बड़ी आतंकी साजिश को जम्मू कश्मीर में सेना की टीम ने नाकाम कर दिया है।
ये बड़ी अपडेट जम्मू से, शेरपुर इलाका जहां पर ये इंप्रोवाइज्ड इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस मिली है बैग के भीतर पुल के नीचे, और नाले पर जो पुल बना था उसके ठीक नीचे बैग मिला, उसमें आई ई डी था। अनुमान किया जा सकता है कि आतंकी साजिश थी जिसे नाकाम किया गया है। सांबा कठुआ बॉर्डर पर इस संदिग्ध बैग को प्राप्त करके अजय बाचलू हमारे संवाददाता जम्मू से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। उनके पास ज्यादा अपडेट्स हैं इस बड़ी खबर से जुड़ी हुई। अजय, क्या जानकारी मिल पाई आपको?
देखिए, आज सुबह सुबह जब जम्मू के सांबा और कठुआ बॉर्डर पर शेरपुर इलाके में अब गश्त कर रही थी पुलिस, तो इसी गश्त के दौरान उन्हें एक बई नाला पड़ता है। ये बई नाला जो है ये आतंकियों का ट्रेडिशनल रूट भी रहा है, क्योंकि ये जम्मू को डायरेक्ट पाकिस्तान से जोड़ता है। तो इसी बई नाला के पास एक संदिग्ध पॉलिथीन बैग मिला जिसे सुरक्षा बलों ने अपने कब्जे में लिया और उसके बाद वहां पर डॉग स्क्वाड और बम डिस्पोजल स्क्वाड को भेजा गया। और जब इस बैग की, पॉलिथीन बैग की जांच की गई तो उसमें से आई ई डी मिला है, इस बात की पुष्टि की है। और बता दूं कि इसमें बड़ी खबर यह है कि इस आई ई डी को जो है इस बई नाला के ऊपर बने पुल के नीचे रखा गया था और अब सुरक्षा बलों को आशंका यही है कहीं ना कहीं इस आई ई डी के जरिए सुरक्षा बल ये ये आशंका जता रहे हैं कि पुल को क्षति पहुंचाने के फिराक में थे आतंकी, जिसे यहाँ सुरक्षा बलों ने जिस साजिश को जो है नाकाम कर दिया है। फिलहाल अब इस ये जो आई ई डी है इसे नष्ट करने की प्रक्रिया वहां पर जारी है और पूरे इलाके को पुलिस ने घेर लिया है और वहां पर सर्च ऑपरेशन चलाया जा रहा है कि ताकि इसी तरीके की कोई और वस्तु जो है वो आसपास ना पड़ी हो।
जी धन्यवाद अजय आपका जानकारी पहुंचाने के लिए।
जी।
तो देखिए ये बड़ी जानकारी जहां पर एक बड़ी आतंकी साजिश को सेना की टीम ने नाकाम कर दिया। इस
आगे बढ़ेंगे एक बड़ी खबर के साथ। देश की राजधानी से इस वक्त हमारे पास है बी जे पी महासचिवों की आज बैठक है और ये जे पी नड्डा जो कि बी जे पी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं उनके आवास पर होगी।
रात आठ बजे लोकसभा चुनाव को लेकर यह बैठक होगी।
तो देखिए, लोकसभा चुनाव की तैयारियों को लेकर ये बीजेपी की बड़ी बैठक और इसी बीच एक और बड़ा अपडेट, तेजस्वी यादव ईडी दफ्तर रवाना हो चुके हैं। देखिए, लैंड फॉर जॉब स्कैम के मामले में तेजस्वी यादव से आज पूछताछ होनी है। संशय बना हुआ था जाएंगे या फिर नहीं। तस्वीरें सामने, तेजस्वी यादव ईडी दफ्तर के लिए रवाना हो चुके हैं। बीते कल इसी तरीके की तस्वीरें सामने आई थी जब लालू यादव ईडी दफ्तर के लिए रवाना हुए थे। नौ घंटे उनसे पूछताछ हुई और आज बारी है बिहार के पूर्व डेप्यूटी सी एम तेजस्वी यादव की ईडी से सामना होगा। ईडी दफ्तर के लिए रवानगी तेजस्वी यादव की हो चुकी है, जिसकी सीधी तस्वीरें, लाइव तस्वीरें आप इस वक्त देख पा रहे हैं। ईडी की टीम आज लैंड फॉर जॉब स्कैम के मामले में तेजस्वी यादव से पूछताछ करेगी। बीते कल उनके पिता लालू यादव से पूछताछ हुई थी, करीब नौ घंटे तक ये पूछताछ चलती रही और आज बारी है तेजस्वी यादव की और तेजस्वी यादव ईडी दफ्तर के लिए देखिए रवाना हो चुके हैं।
तस्वीरें देखिए आप, मीडिया ने बात करने की कोशिश की लेकिन उन्होंने हाथ जोड़ लिया। रवाना हुए वो ईडी दफ्तर की ओर। आज का समन था और अब ईडी के सवालों का सामना करेंगे तेजस्वी यादव। कल उनके पिता लालू प्रसाद यादव से नौ घंटे तक ईडी ने पूछताछ की अब पटना दफ्तर में। इस बीच में आरजेडी के तमाम कार्यकर्ता ईडी दफ्तर के बाहर मौजूद रहे और आरजेडी की ओर से इस पूछताछ के बारे में जो कुछ कहा गया वो लगातार हम आपको सुबह से दिखा रहे हैं। लेकिन अब तेजस्वी यादव रवाना हो गए हैं, उनसे आज ईडी पूछताछ करेगी। मामला वही है लैंड फॉर जॉब स्कैम का, जिस सिलसिले में कल उनके पिता से पूछताछ हुई, उसी मामले में आज उनसे भी पूछताछ होगी। और देखिए कैसे रवाना हुए अपने आवास से निकलकर तेजस्वी यादव, जो कि उप मुख्यमंत्री थे अभी कुछ दिनों पहले तक बिहार के, लेकिन अब वहां पर सत्ता परिवर्तन हो गया है। अब वो विपक्ष के नेता हैं और अब वो रवाना हुए हैं ईडी दफ्तर की ओर। वहां पर उनसे ईडी के अधिकारी लैंड फॉर जॉब मामले में पूछताछ करेंगे। देखते हैं कितने सवाल उनसे पूछे जाते हैं और कितनी देर तक उनसे पूछताछ होती है।
बिल्कुल संभावना जताई जा रही थी कि तेजस्वी यादव जा सकते हैं ईडी दफ्तर और अब देखिए वो ईडी दफ्तर के लिए रवाना हो चुके हैं। मीडिया बात करने की लगातार कोशिश कर रही है, लेकिन कुछ भी बोलने की स्थिति में इस वक्त लग रहा है कि नहीं है तेजस्वी यादव, क्योंकि हाथ जोड़कर मीडिया के सामने ये एक संबोधन उनकी तरफ से दिया गया। ईडी दफ्तर के लिए उनकी रवानगी, लैंड फॉर जॉब स्कैम का मामला जिसमें लालू परिवार की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। एक तरफ तो बिहार में जिस तरीके से सियासी उठापटक हुई और उसके बाद दूसरी तरफ ये तस्वीर। अच्छा, ये देख लीजिए आप कि एक तरफ तो झारखंड में भी लगातार जो ईडी की तरफ से पूछताछ करने की कोशिश की जा रही है हेमंत सोरेन से, वो भी जारी है, और दूसरी तरफ यहां पर बिहार में किस तरीके से ईडी एक्शन मोड में है ये भी आप देख सकते हैं। तेजस्वी यादव ईडी दफ्तर के लिए रवाना हो चुके हैं। आज तेजस्वी यादव से पूछताछ होगी, समझना होगा, देखना होगा कि क्या सवाल ईडी के रहते हैं और क्या जवाब तेजस्वी यादव के रहते हैं, क्योंकि इस पूरे मामले को लेकर न केवल लालू यादव से पूछताछ होनी है बल्कि उनकी पत्नी, उनकी बेटी से भी पूछताछ होनी है। और आज बारी उनके बेटे की, तेजस्वी यादव की, जिनसे आज पूछताछ होगी। और ज्यादा जानकारी के साथ हमारी सहयोगी निधि इस वक्त सीधे जुड़ गई है। निधि, कल लालू यादव से नौ घंटे तक पूछताछ, आज क्या लग रहा है कितने घंटे तक ये पूछताछ चल सकती है और इस वक्त क्या तेजस्वी यादव ईडी दफ्तर पहुंचने वाले हैं?
बिल्कुल, देखिए यहाँ से ई डी दफ्तर की दूरी मैक्सिमम पंद्रह से बीस मिनट की और ऐसे में तेजस्वी यादव वहां किसी भी वक्त पहुंच सकते हैं। हमारे सहयोगी शशांक वहां पर है। आज लंबी पूछताछ तेजस्वी यादव से चल सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि पिछले दो समन में तेजस्वी उपस्थित नहीं हुए थे ई डी के सामने और ऐसे में आज पटना जोनल ऑफिस में उनको बुलाया गया था। पहले से तारीख भी तय की तय कर दी गई थी और कल जिस तरीके से लालू यादव से नौ घंटे से ज्यादा की पूछताछ हुई है, सवालों की लंबी लिस्ट तैयार की गई थी ई डी की तरफ से। कुछ ऐसे ही सवाल, क्योंकि ये लैंड फॉर जॉब स्कैम का मामला है, लंबी पूछताछ तेजस्वी यादव से आज हो सकती है। लॉयर्स की टीम उनके साथ गई है, साथ में जो आर जे डी से सांसद है राज्यसभा के मनोज झा, वो भी साथ थे। और तेजस्वी को कहीं ना कहीं ये बखूबी पता है कि सवालों का सामना उनको आज करना पड़ेगा और ग्यारह बजे का टाइमिंग था और रात देर देर रात तक आज उनसे पूछताछ की जा सकती है। लैंड फॉर जॉब स्कैम में बाद में तेजस्वी का नाम डाला गया था। आप समझिए कि ये जमीन दो नौकरी लो, ये वो मामला है जब लालू प्रसाद यादव रेल मंत्री थे दो हज़ार चार से दो हज़ार नौ के बीच में, और ऐसे में तेजस्वी यादव के नाम पर दिल्ली का न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी स्थित जो बंगला है वो ट्रांसफर किया गया। पहले ये अमित कात्याल के नाम पर ये बंगला था और बाद में उसको ट्रांसफर किया गया था। तो कई ऐसे मामले हैं जो तेजस्वी यादव से सवालों की फेहरिस्त में पता ई डी कर सकती है और यही वजह है कि तेजस्वी यादव को तारीख दी गई थी और आज उस तारीख पर उपस्थित होना था तेजस्वी यादव को, और वो अब से कुछ देर पहले निकले हैं, संभवतः ई डी दफ्तर पहुंच गए होंगे और ऐसे में आज लंबी पूछताछ तेजस्वी से की जा सकती है।
जी
जी
आ, निधि, अभी आपने बताया कि लॉयर्स की टीम उनके साथ गई है और आर जे डी के जो राज्यसभा सांसद हैं मनोज झा वो भी उनके साथ हैं। कितने लॉयर्स उनके साथ गए हैं, एक बात तो ये आपसे जानना चाहेंगे, और दूसरी जानकारी आपसे ये चाहेंगे कि ई डी के कितने अधिकारी पटना के दफ्तर में उनसे पूछताछ कर सकते हैं आज।
देखिए, एक दर्जन के आसपास अधिकारी हैं, उसमें से कुछ दिल्ली से भी अधिकारी आए हैं ई डी के, जिन्होंने कल लालू प्रसाद यादव से पूछताछ की थी। संभवतः दिल्ली से आए अधिकारी और पटना जोनल ऑफिस के जो अधिकारी हैं ई डी के, वो आज उपस्थित हो तेजस्वी के सामने में और तेजस्वी से पूछताछ कर सकेंगे। और यहाँ लॉयर्स की टीम, जो जिस गाड़ी में तेजस्वी बैठे थे वहाँ चार चार लॉयर्स जो है वो बैठे थे, इसके साथ साथ मनोज झा भी यहाँ से गए हैं। तो कहीं ना कहीं तेजस्वी को भी पहले से प्लानिंग करनी थी और यही वजह है कि आज थोड़ी देरी हुई है। और पूरी, क्योंकि उनको पता है कि सवालों का सामना करना पड़ेगा, उनको जवाब देना होगा, चाहे वो जैसे दे, जवाब तो देना है, क्योंकि टाइमिंग जो है वो भी लैंड फॉर जॉब स्कैम को लेकर के और टाइमिंग ये सब कुछ पहले से तय था और ऐसे में लॉयर्स की टीम यहाँ से गई है। तेजस्वी भी पूरी तरीके से तैयार है। क्या कुछ सवाल अंदर पूछे जाते हैं और जो इनपुट्स मिलेगा वो हम बताएंगे, लेकिन फिलहाल इस वक्त की बड़ी खबर यही है कि तेजस्वी यादव आज ई डी दफ्तर पहुंचे हैं। इससे पहले बाईस दिसंबर और पांच जनवरी ये दो तारीख थी जब तेजस्वी को समन भेजा गया था, उनको पूछताछ के लिए कहा गया था। हालांकि वो बार बार ये कहकर टालते रहे कि ये लोकसभा चुनाव है, इसी वजह से ये सब उनके साथ हो रहा है, लेकिन आज ई डी से सामना होगा तेजस्वी का।
जी
जी
ठीक है निधिश्री, मैं लौट रही हूं आपके पास। शशांक इस वक्त सीधे हमारे साथ जुड़ गए हैं। शशांक क्योंकि ई डी दफ्तर के बाहर ही मौजूद हैं, शशांक क्या वहां पर तेजस्वी यादव पहुंच चुके हैं? अपडेट क्या मिल रहा है वहां से?
जी बिल्कुल, चार से पाँच मिनट में तेजस्वी जो है यहाँ पे ई डी के जोनल ऑफिस पहुंच जाएंगे। राबड़ी आवास से वो निकल चुके हैं। राजद के तमाम नेता कार्यकर्ता यहीं पे मौजूद है, लेकिन ये लोग फ्रंट साइड में आगे गए हैं तेजस्वी के साथ, वहां से यहाँ चलते हुए वो लोग आएंगे। तो सभी बड़े नेता अभी भी यहाँ पे मौजूद है। करीब आठ से नौ घंटे तक आज तेजस्वी से पूछताछ चल सकती है। कल भी लालू से नौ घंटे से ज़्यादा पूछताछ हुई थी। जो लैंड फॉर जॉब स्कैम मामला है उसमें देखिए यही ई डी दफ्तर है, यहाँ पे सुरक्षा बढ़ा दी गई है, सी आर पी एफ के जवान यहाँ पे तैनात है। पटना के कोने कोने से और जो पास के जिले हैं वहां से आर जे डी के तमाम कार्यकर्ता जो हैं वो यहाँ पे पहुंचे हैं। इन लोगों का कहना है कि फंसाने की कोशिश हो रही है, लेकिन ये मामला बहुत पुराना है और जांच पहले से चल रही है। हम आर जे डी के कार्यकर्ता सब हमारे साथ हैं। तेजस्वी यादव पहुंचने वाले हैं, क्या लग रहा है गिरफ्तारी हो भी हो सकती है?
गिरफ्तारी कैसे? गिरफ्तारी नहीं होगी, कैसे गिरफ्तारी होगी? उनकी गलती क्या है?
आप निर्दोष मानते हैं?
निर्दोष हैं वो, बिल्कुल निर्दोष हैं सर।
अच्छा, आर जे डी प्रवक्ता एजाज अहमद है, वरिष्ठ नेता एजाज जी, तेजस्वी दो से चार मिनट में यहाँ पहुंच जाएंगे। आप लोग सब यहाँ आए हुए हैं नेता को सपोर्ट करने।
देखिए, नेता के प्रति विश्वास प्रकट करने, उनको समर्थन देने, और सबसे बड़ी बात यह है कि युवा लोग जो आज आंखों में आंसू लिए हुए हैं, उनको एहसास है इस बात का कि तेजस्वी जी नौकरी दे रहे थे, रोजगार दे रहे थे।
अच्छा, सुधा यादव जी आप हमारे साथ हैं। सरकार गए अड़तालीस घंटा हुआ, लेकिन उन्नीस जनवरी को ही नोटिस जारी हुआ था कि तीस को आना है तेजस्वी को।
ये सब प्लान था पूरे तरह से, समझ गए कि नहीं?
अच्छा,
प्लान करके, चूंकि सरकार भी अभी पूर्ण रूप से मतलब मेजोरिटी में नहीं है, समझ गए कि नहीं?
हाँ,
सब लोग घबराए हुए हैं, जदयू के नेता भी और बीजेपी के भी नेता भी, कि हमारे विधायक लोग कहीं असहज महसूस कर रहे हैं, इसलिए ये सब परेशानी में डालने।
अच्छा देखिए तेजस्वी तेजस्वी आ गए हैं।
जी
देखिए तेजस्वी आ गए हैं, भारी संख्या में सुरक्षाकर्मी यहाँ पर तैनात हैं। तेजस्वी की जो गाड़ी है सीधे ये ई डी कार्यालय के आगे रुकेगी और वो अंदर चले जाएंगे। कार्यकर्ता काफी हैं, इसलिए यहाँ यहाँ तक पहुंचने में थोड़ी समस्या हो रही है। सभी उनके गाड़ी के आगे खड़े हो गए। कैमरा पर्सन विशाल से कहेंगे कि आप थोड़ा और आगे आइए और नजदीक से तस्वीरें दिखाइए। देखिए पुलिस की गाड़ी आगे आगे है जो उनकी सुरक्षा में रहते हैं। बस तेजस्वी ई डी दफ्तर पहुंच ही गए हैं, मात्र बीस कदम वो पीछे हैं। सभी नेता जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं। ये लोग कह रहे हैं कि तेजस्वी निर्दोष हैं, फंसाने की कोशिश हो रही है। ये मामला चार से नौ के बीच का है, तब तेजस्वी बच्चे थे, ये आर जे डी के नेता कार्यकर्ता कह रहे हैं। लेकिन जांच बहुत पहले से इसमें चल रही है। अब आगे क्या होता है ये देखना होगा। कल नौ घंटे से ज्यादा तक तेजस्वी कल नौ घंटे से ज्यादा तक लालू से पूछताछ हुई, आज तेजस्वी से पूछताछ होने वाली है। तो माना जा रहा है कि इनसे भी कई घंटों तक पूछताछ हो सकती है। जिंदाबाद के नारे जो हैं वो लगाए जा रहे हैं। सभी कार्यकर्ता यहाँ पे हैं, अपने नेता को निर्दोष बता रहे हैं।
कितनी संख्या होगी इस वक्त? एक बार जरा कार्यकर्ताओं की संख्या दिखाइए वहां पर जो उपस्थित हैं, और आ, कितनी संख्या होगी यह भी बताइए शशांक।
वहीं दूसरी तरफ सरकार भी अड़तालीस, बिल्कुल आपको कार्यकर्ता चार सौ पाँच सौ हैं। देखिए जिंदाबाद के नारे लगाते हुए वो अब जा रहे हैं। तेजस्वी की गाड़ी पीछे है, तेजस्वी पहुंच चुके हैं। बस दो से तीन मिनट में वो ईडी दफ्तर के अंदर चले जाएंगे, फिर उनसे पूछताछ शुरू होगी। उन्नीस जनवरी को ही उनको नोटिस जारी किया गया था कि आप तीस तारीख को आइएगा यहाँ पे, तो आज वो आ गए हैं। इसके पहले बाईस दिसंबर और पाँच जनवरी को भी उनको बुलाया गया था, लेकिन उन्होंने सरकारी कार्यक्रम में व्यस्तता का हवाला देते हुए वो आए नहीं थे। देख, वो आए नहीं थे। देखिए तेजस्वी यादव आ गए हैं, धक्का धुक्की वाली स्थिति है। अपने नेता से कार्यकर्ता यहाँ पे बात करना चाहते हैं, लेकिन गाड़ी का शीशा लगा हुआ है, जबरदस्त धक्का मुक्की यहाँ पे हो रही है। तस्वीरें देखिए, तेजस्वी इसी गाड़ी में है, आगे की तरफ बढ़े जा रहे हैं। तमाम नेता कार्यकर्ता उनकी गाड़ी को घेरे हुए हैं, जिंदाबाद के नारे भी लगा रहे हैं, कुछ विधायक लोग भी साथ हैं। देखिए तेजस्वी की गाड़ी जो है अब ईडी दफ्तर के मेन गेट पर पहुंचने वाली है और वहीं पर तेजस्वी उतरेंगे। मीडिया से कोई बातचीत वो कर नहीं रहे हैं। लालू भी कल मीडिया से बात नहीं किए थे। जितने देर लालू से कल पूछताछ हुई थी उनके परिवार के सदस्य यहीं पर थे, खासकर मीसा भारती। तो तेजस्वी आ गए हैं, गाड़ी बीच में है, तमाम नेता जिंदाबाद जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं। बिहार का सी एम कैसा हो, इसके भी नारे लग रहे हैं कि तेजस्वी जैसा हो। तो एक एक तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं ईडी दफ्तर के आगे से। तेजस्वी की गाड़ी जो है अब देखिए मेन गेट तक जो है वो पहुंच चुकी है, लेकिन कार्यकर्ता इतने हैं कि तेजस्वी गाड़ी से अब उतर नहीं पा रहे हैं। किसी भी समय वो गाड़ी से उतरेंगे या तो गाड़ी उनकी अंदर जाएगी सीधा दफ्तर के परिसर में। देखिए सुरक्षाकर्मी जो है अब कार्यकर्ताओं को हटा रहे हैं कि उनको उतरना है, आप उतरने दीजिए, लेकिन कार्यकर्ता जो है मानने को तैयार नहीं है। तेजस्वी से मिलना चाहते हैं, जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं, लगातार नारेबाजी हो रही है। तेजस्वी यादव जिंदाबाद, बिहार का सी एम कैसा हो, तेजस्वी यादव जैसा हो, जांच एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है। तो तमाम बातें जो है राजद के नेता कार्यकर्ता कह रहे हैं। लेकिन देखिए तेजस्वी को गाड़ी से निकलने में दिक्कत हो रही है क्योंकि भारी संख्या में कार्यकर्ता जो है गाड़ी को पूरी तरह से घेर लिए हैं, लेफ्ट में, राइट में, फ्रंट पर। इसलिए सुरक्षा कर्मियों को भी कार्यकर्ताओं को हटाने में दिक्कत हो रही है। तो आज कितने घंटे पूछताछ चलती है, कि किस तरह के सवाल किए जाते हैं, इसी पर सबकी नजरें रहेंगी।
हम्म बिल्कुल शशांक, नजर इस पर रहेगी, लेकिन ये जो एक्सक्लूसिव तस्वीरों के जरिए हम भीड़ देख पा रहे हैं कार्यकर्ताओं की, जिनको पुलिस बल हटाने की कोशिश कर रहा है, ये तस्वीरें देखिए बहुत अहम हो जाती हैं कि समर्थन करने वाले लोग यहाँ पर आए हुए हैं।
लेकिन फिलहाल तस्वीरें देखिए, आपको मैं ईडी दफ्तर के आगे से दिखा रहा हूं।
एक तरफ सियासी तौर पर एक बड़ा झटका तेजस्वी यादव को, दूसरी तरफ मुश्किलें बढ़ती हुई। शशांक,
जी अपना सवाल दोहराइएगा।
बिल्कुल शशांक, ये तस्वीरें आप एक्सप्लेन कीजिए, तेजस्वी यादव बाहर आ गए हैं गाड़ी से।
जी बिल्कुल, कार्यकर्ता बहुत सारे हैं, आसपास के जिलों से भी पहुंचे हैं, तेजस्वी से बात करना चाहते हैं, अपनी बात रखना चाहते हैं। ये संदेश देने की कोशिश की जा रही है आर जे डी के तरफ से कि हर परिस्थिति में भी हम लोग एकजुट हैं, तेजस्वी के साथ है, लालू परिवार के साथ है। यही संदेश देने की कोशिश जो आर जे डी के कार्यकर्ता है वो कर रहे हैं। लगातार नारेबाजी यहाँ पे किए जा रहे हैं, लेकिन तेजस्वी को अंदर जाना है। ग्यारह बजे ही बुलाया गया था, ऑलरेडी वो आधे घंटे लेट आए हैं, लेकिन अब अंदर नहीं जा पा रहे हैं क्योंकि कार्यकर्ता जो हैं यहाँ पे आ चुके हैं काफी और तेजस्वी को जो है कुछ कहना चाहते हैं, अपनी बात रखना चाहते हैं। लेकिन देखिए तेजस्वी अभी भी गाड़ी के अंदर मौजूद है, धक्का धुक्की वाली स्थिति है। देखिए अब तेजस्वी बाहर निकल रहे हैं, देखिए तेजस्वी बाहर निकल रहे हैं। विशाल से बोलेंगे कि आपको तस्वीरें दिखाएं, बहुत धक्का धुक्की वाली स्थिति यहाँ पे। देखिए तेजस्वी गाड़ी से निकल गए, अंदर जा रहे हैं, मीडिया से कोई बात नहीं की। देखिए तस्वीरें देखिए, तेजस्वी अब अंदर घुस रहे हैं, बगल में सब सुरक्षाकर्मी है जो उनको अंदर ले जा रहे हैं। गेट खोलने में भी परेशानी हो रही है, कार्यकर्ता लगातार आगे की तरफ बढ़े जा रहे हैं। तो देखिए आर जे डी कार्यकर्ता सीधा मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि हर परिस्थिति के लिए हम लोग तैयार हैं और इस मुश्किल घड़ी में भी अपने पार्टी के साथ, अपने नेता के साथ हम लोग खड़े हैं, ये दिखाने की जो है वो कोशिश हो रही है। देखिए सुरक्षाकर्मी अब तेजस्वी को आ, सीधा अंदर ले जा रहे हैं। तेजस्वी अब अंदर दाखिल हो गए। देखिए परिसर में तेजस्वी दाखिल हो गए हैं, अब अंदर जा रहे हैं और उनसे पूछताछ जो है करीब ग्यारह पैंतालीस के आसपास से शुरू होगी। तो बहुत मुश्किल से तेजस्वी अंदर परिसर में दाखिल हुए, लेकिन कार्यकर्ता जो है लगातार जो है यहाँ पे नारेबाजी कर रहे हैं।
जी
तेजस्वी अंदर गए हैं, अब पूछताछ जल्द उनसे शुरू होने वाली है। जी
शशांक, उनके साथ कौन अंदर गया है यह भी स्पष्ट करें, क्योंकि वो गेट के अंदर दाखिल हो गए। हम लोग जानना चाहेंगे कि उनके साथ भीतर कौन गया है।
भीतर कोई नहीं गया है, तेजस्वी अकेले भीतर गए हैं। तमाम पार्टी के बड़े नेता और जो कार्यकर्ता हैं गेट के बाहर खड़ा होकर नारेबाजी कर रहे हैं। तस्वीरें देखिए, कल मीसा भारती जरूर आई थी लालू के साथ, क्योंकि लालू की तबीयत ठीक रहती नहीं है, उनको दवाइयां भी दी जाती है, लेकिन फिलहाल परिवार का हमको कोई दिख नहीं रहा है। मनोज झा जरूर आए साथ में, लेकिन उनको भी आ, अंदर परिसर में नहीं जाने दिया गया है, सिर्फ तेजस्वी गए हैं और नियम भी यही है, जो नियम है उसी के अनुसार सब कुछ हो रहा है। हमारे साथ मुकेश रोशन है, आर जे डी विधायक। मुकेश जी, तेजस्वी आए, सारे कार्यकर्ता नारेबाजी कर रहे थे, समर्थन में खड़े, क्या संदेश देने की कोशिश है?
देखिए, आप सब लोग देख रहे हैं कि बी जे पी ये नौटंकी कर रहा है और हमारे नेता को जब जब चुनाव आता है तब तब हमारे नेता को तंग किया जाता है। ये कभी ई डी को आगे कर देता है, कभी I T को आगे कर देता है, कभी सी बी आई को आगे कर देता है। तो हमारे नेता ना तो डरने वाले हैं ना झुकने वाले हैं।
भारी भीड़ दिख रही है कार्यकर्ताओं।
देखिए, पूरा जन सैलाब है, आप जान जाइए कि ये जनता की अदालत में हम लोग जाएंगे और जनता हम लोग को न्याय देने का काम करेगा।
हम लोग ना तो झुकने वाले हैं ना डरने वाले हैं।
आप कह रहे हैं कि बीजेपी डर गई है, लेकिन उन्नीस जनवरी को नोटिस जारी हुआ था कि आज आना है, सरकार भले अड़तालीस घंटे पहले गई।
अच्छा, एक चीज बताइए, ये सब लोग प्री प्लान था कि अट्ठाईस तारीख को सरकार जो है वो शपथ लेगी, उनतीस तारीख को लालू जी को आना है और तीस तारीख को तेजस्वी जी को आना है। ये सब प्री प्लान था। ये सब ये सब बीजेपी के लोग पहले से जान रहे थे कि ये जब तेजस्वी यादव जी को जब जब तंग करेंगे तभी हम लोग को चुनाव में फायदा होगा। लेकिन जान जाइए, न लालू जी डरने वाले हैं न तेजस्वी जी डरने वाले हैं।
अच्छा, हमारे साथ और भी आर जे डी के नेता इजराइल मंसूरी मंत्री थे। इजराइल मंसूरी जी, आप लोग टाइमिंग पे सवाल उठा रहे हैं कि अड़तालीस घंटे पहले सरकार गई, अब पूछताछ के लिए बुलाया गया, लेकिन नोटिस तो उन्नीस जनवरी को जारी हुआ था कि आना है आप लोग को।
ये पटकथा लिखी जा रही थी, ये पूर्व प्लानिंग था, लेकिन हम लोग डरने वाले नहीं हैं। हम वीर लालू यादव और तेजस्वी यादव के सिपाही हैं। अब जनता जन संग्राम होगा, देखते हैं कौन वीर बलिदानी है, किसके धमनी में खून और किसके धमनी में।
अब लड़ाई ठनक गई।
एकदम जनता के बीच हम लोग जाने का काम करेंगे और जनता इसका न्याय करने का काम।
आप लोग भारी संख्या में यहाँ पे पहुंचे, मतलब ये दिखाने की कोशिश है कि आप लोग एकजुट हैं, अपने पार्टी नेता के साथ हैं।
एकदम पूरी इंटैक्ट है पूरा बिहार का छात्र, नौजवान, बेरोजगार, जिनको रोजगार मिल रहा था वो तमाम लोग बिहार के लोग मायूस है और तम लोग सब लोग वीर तेजस्वी की तरफ निगाह करके देख रहे हैं।
लालू लालू यादव से भी नौ घंटे से ज्यादा पूछताछ हुई थी, आज तेजस्वी से भी लंबी पूछताछ हो सकती है। क्या लगता है कि गिरफ्तारी भी संभव है या नहीं, या सिर्फ डराने की कोशिश हो रही है, क्या लग रहा है?
देखिए, जो अभी तक को जो स्थिति रहा है, ये लोग जब जब चुनाव आता है तब तक जो है से ई डी और सी बी आई सब लगता है। इसलिए बिहार की जनता डरने वाले नहीं है और लालू प्रसाद यादव जी गरीबों के मसीहा रहे हैं और उनके वीर तेजस्वी तेजस्वी यादव गरीबों की सामाजिक न्याय की बात करने वाले लोग झुकने वाले नहीं है किसी।
आप लोग ये कहते हैं कि दो हज़ार चार से नौ तक का ये मामला है जब तेजस्वी बच्चे थे, लेकिन आरोप तो ये है कि लालू जी रेल मंत्री थे, लोगों को नौकरी दे रहे थे और जो जो लोग नौकरी पा रहे थे वो लोग करोड़ों की जमीन सस्ते दाम में लालू परिवार को बेच रहे थे।
अच्छा, ये आप ही बोल रहे हैं, अभी आप ही बोल रहे हैं कि तेजस्वी जी बाल्यावस्था में, ना ना आप भी अभी बोल रहे हैं ना, और जग जाहिर है बीस बाईस बरस पहले का केस है और उस समय तेजस्वी जी किस उम्र में थे ये सब जनता देख रही है।
ये आप लोग कहते हैं सर।
हम लोग जनता के,
आरोप यह है ना कि जिन लोगों को नौकरी मिली उन्होंने सस्ते दाम पे तेजस्वी को जमीन दी, आरोप तो यही ना है सर।
अरे तेजस्वी जी उस वक्त क्या जाने गए हैं, तेजस्वी जी तो बाल्यावस्था में थे। ये साजिश किया जा रहा है, मोदी सब लोग डरे हुए हैं तेजस्वी जी से, एक तेजस्वी सब पर भारी पड़ रहा है अभी।
रेल मंत्री सुनिए, हम कल्याणपुर से विधायक हैं राष्ट्रीय जनता दल के, मनोज कुमार यादव।
क्या नाम है?
तेजस्वी रेल मंत्री नौकरी देते हैं, कितना लोग को नौकरी, सब झूठा है, चरित्र हनन का काम है। भाजपा आर एस एस के लोग जब जीतते हैं नहीं लड़ाई में तो चरित्र का हनन करते हैं, दबाते हैं, ई डी सी बी आई के बल पर पार्टी को तोड़ते हैं, जबरदस्ती जेल में चलने वाला नहीं है बिहार में। सब लोगों को गर्व है, तेजस्वी जी ए टू जेड के नेता है और ये किसी के बस में नहीं है कि ई डी और सी बी आई से रोक दे, नहीं रुकेगा, डरने वाले लोग हैं जिस जब लालू जी नहीं डरे तो तेजस्वी जी डरेंगे?
अरे किसी भी परिस्थिति में डरेंगे नहीं, आपका ये कहना है।
हम लोग कर्पूरी ठाकुर के वंशज हैं, जे पी के हैं, लोहिया के अनुयायी हैं, समाजवादी लोग हैं। हम लोग डर जाएंगे, ये बहुरूपिया से डर जाएंगे हम लोग, कोई नहीं डरेगा, ये लोग मिट्टी में मिल जाएंगे।
ऐसा तो नहीं ना है कि सिर्फ लालू परिवार पे जांच एजेंसियां शिकंजा कस रही हैं, अरविंद केजरीवाल भी जांच चल रहा है, हेमंत सोरेन तो गायब ही हो गए हैं।
अरे जो इनके विरोध, अरे भैया जो जो इनके विरोध में बोलेगा उस पर शिकंजा ये लोग कसेगा। ये लोग पार्टी को तोड़ता है, डरवाता है, ये लोग हिटलर का वंशज है। ये जब अंग्रेज का सूरज अस्त हो गया तो ये मोदी क्या है, इनका भी सूरज अस्त होगा और नहीं चलेगा, ये लोग भी मिट्टी में मिल जाएंगे।
नरेंद्र मोदी दो दिन पहले सत्तर हजार करोड़ के घोटालेबाज को बनाए दो दिन बाद। तो देखिए, आर जे डी के जो भी नेता हैं सीधा कह रहे हैं कि जांच एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
यही रटा रटाया बयान ये लोग बार बार देते हैं जब भी जांच एजेंसियां शिकंजा कसती हैं। जी।
और इसी बीच एक और बड़ा अपडेट, तेजस्वी यादव ई डी दफ्तर रवाना हो चुके हैं। देखिए, लैंड फॉर जॉब स्कैम के मामले में तेजस्वी यादव से आज पूछताछ होनी है। संशय बना हुआ था जाएंगे या फिर नहीं। तस्वीरें सामने, तेजस्वी यादव ई डी दफ्तर के लिए रवाना हो चुके हैं। बीते कल इसी तरीके की तस्वीरें सामने आई थी जब लालू यादव ई डी दफ्तर के लिए रवाना हुए थे। नौ घंटे उनसे पूछताछ हुई और आज बारी है बिहार के पूर्व डेप्यूटी सी एम तेजस्वी यादव की। ई डी से सामना होगा। ई डी दफ्तर के लिए रवानगी तेजस्वी यादव की हो चुकी है, जिसकी सीधी तस्वीरें, लाइव तस्वीरें आप इस वक्त देख पा रहे हैं। ई डी की टीम आज लैंड फॉर जॉब स्कैम के मामले में तेजस्वी यादव से पूछताछ करेगी। बीते कल उनके पिता लालू यादव से पूछताछ हुई थी, करीब नौ घंटे तक ये पूछताछ चलती रही और आज बारी है तेजस्वी यादव की और तेजस्वी यादव ई डी दफ्तर के लिए देखिए रवाना हो चुके हैं।
तस्वीरें देखिए आप, मीडिया ने बात करने की कोशिश की लेकिन उन्होंने हाथ जोड़ लिया, रवाना हुए वो ई डी दफ्तर की ओर। आज का समन था और अब ई डी के सवालों का सामना करेंगे तेजस्वी यादव। कल उनके पिता लालू प्रसाद यादव से नौ घंटे तक ई डी ने पूछताछ की अब पटना दफ्तर में। इस बीच में आर जे डी के तमाम कार्यकर्ता ई डी दफ्तर के बाहर मौजूद रहे और आर जे डी की ओर से इस पूछताछ के बारे में जो कुछ कहा गया वो लगातार हम आपको सुबह से दिखा रहे हैं। लेकिन अब तेजस्वी यादव रवाना हो गए हैं, उनसे आज ई डी पूछताछ करेगी। मामला वही है लैंड फॉर जॉब स्कैम का, जिस सिलसिले में कल उनके पिता से पूछताछ हुई उसी मामले में आज उनसे भी पूछताछ होगी। और देखिए कैसे रवाना हुए अपने आवास से निकलकर तेजस्वी यादव, जो कि उप मुख्यमंत्री थे अभी कुछ दिनों पहले तक बिहार के, लेकिन अब वहां पर सत्ता परिवर्तन हो गया है, अब वो विपक्ष के नेता हैं और अब वो रवाना हुए हैं ई डी दफ्तर की ओर। वहां पर उनसे ई डी के अधिकारी लैंड फॉर जॉब मामले में पूछताछ करेंगे। देखते हैं कितने सवाल उनसे पूछे जाते हैं और कितनी देर तक उनसे पूछताछ होती है।
बिल्कुल संभावना जताई जा रही थी कि तेजस्वी यादव जा सकते हैं ई डी दफ्तर और अब देखिए वो ई डी दफ्तर के लिए रवाना हो चुके हैं। मीडिया बात करने की लगातार कोशिश कर रही है लेकिन कुछ भी बोलने की स्थिति में इस वक्त लग रहा है कि नहीं है तेजस्वी यादव, क्योंकि हाथ जोड़कर मीडिया के सामने ये एक संबोधन उनकी तरफ से दिया गया। ईडी दफ्तर के लिए उनकी रवानगी, लैंड फॉर जॉब स्कैम का मामला जिसमें लालू परिवार की मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। एक तरफ तो बिहार में जिस तरीके से सियासी उठापटक हुई और उसके बाद दूसरी तरफ ये तस्वीर। अच्छा, ये देख लीजिए आप कि एक तरफ तो झारखंड में भी लगातार जो ईडी की तरफ से पूछताछ करने की कोशिश की जा रही है हेमंत सोरेन से, वो भी जारी है, और दूसरी तरफ यहां पर बिहार में किस तरीके से ईडी एक्शन मोड में है ये भी आप देख सकते हैं। तेजस्वी यादव ईडी दफ्तर के लिए रवाना हो चुके हैं। आज तेजस्वी यादव से पूछताछ होगी, समझना होगा, देखना होगा कि क्या सवाल ईडी के रहते हैं और क्या जवाब तेजस्वी यादव के रहते हैं, क्योंकि इस पूरे मामले को लेकर न केवल लालू यादव से पूछताछ होनी है बल्कि उनकी पत्नी, उनकी बेटी से भी पूछताछ होनी है। और आज बारी उनके बेटे की, तेजस्वी यादव की, जिनसे आज पूछताछ होगी। और ज्यादा जानकारी के साथ हमारी सहयोगी निधि इस वक्त सीधे जुड़ गई है। निधि, कल लालू यादव से नौ घंटे तक पूछताछ, आज क्या लग रहा है कितने घंटे तक ये पूछताछ चल सकती है और इस वक्त क्या तेजस्वी यादव ईडी दफ्तर पहुंचने वाले हैं?
बिल्कुल, देखिए यहाँ से ईडी दफ्तर की दूरी मैक्सिमम पंद्रह से बीस मिनट की और ऐसे में तेजस्वी यादव वहां किसी भी वक्त पहुंच सकते हैं। हमारे सहयोगी शशांक वहां पर है। आज लंबी पूछताछ तेजस्वी यादव से चल सकती है। ऐसा इसलिए क्योंकि पिछले दो समन में तेजस्वी उपस्थित नहीं हुए थे ईडी के सामने और ऐसे में आज पटना जोनल ऑफिस में उनको बुलाया गया था। पहले से तारीख भी तय की तय कर दी गई थी और कल जिस तरीके से लालू यादव से नौ घंटे से ज्यादा की पूछताछ हुई है, सवालों की लंबी लिस्ट तैयार की गई थी ईडी की तरफ से। कुछ ऐसे ही सवाल, क्योंकि ये लैंड फॉर जॉब स्कैम का मामला है, लंबी पूछताछ तेजस्वी यादव से आज हो सकती है। लॉयर्स की टीम उनके साथ गई है, साथ में जो आर जे डी से सांसद है राज्यसभा के मनोज झा, वो भी साथ थे। और तेजस्वी को कहीं ना कहीं ये बखूबी पता है कि सवालों का सामना उनको आज करना पड़ेगा और ग्यारह बजे का टाइमिंग था और रात देर देर रात तक आज उनसे पूछताछ की जा सकती है। लैंड फॉर जॉब स्कैम में बाद में तेजस्वी का नाम डाला गया था। आप समझिए कि ये जमीन दो नौकरी लो, ये वो मामला है जब लालू प्रसाद यादव रेल मंत्री थे दो हज़ार चार से दो हज़ार नौ के बीच में, और ऐसे में तेजस्वी यादव के नाम पर दिल्ली का न्यू फ्रेंड्स कॉलोनी स्थित जो बंगला है वो ट्रांसफर किया गया। पहले ये अमित कात्याल के नाम पर ये बंगला था और बाद में उसको ट्रांसफर किया गया था। तो कई ऐसे मामले हैं जो तेजस्वी यादव से सवालों की फेहरिस्त में पता ईडी कर सकती है और यही वजह है कि तेजस्वी यादव को तारीख दी गई थी और आज उस तारीख पर उपस्थित होना था तेजस्वी यादव को, और वो अब से कुछ देर पहले निकले हैं, संभवतः ईडी दफ्तर पहुंच गए होंगे और ऐसे में आज लंबी पूछताछ तेजस्वी से की जा सकती है।
जी
जी
आ, निधि, अभी आपने बताया कि लॉयर्स की टीम उनके साथ गई है और आर जे डी के जो राज्यसभा सांसद हैं मनोज झा वो भी उनके साथ हैं। कितने लॉयर्स उनके साथ गए हैं, एक बात तो ये आपसे जानना चाहेंगे, और दूसरी जानकारी आपसे ये चाहेंगे कि ईडी के कितने अधिकारी पटना के दफ्तर में उनसे पूछताछ कर सकते हैं आज।
देखिए, एक दर्जन के आसपास अधिकारी हैं, उसमें से कुछ दिल्ली से भी अधिकारी आए हैं ई डी के, जिन्होंने कल लालू प्रसाद यादव से पूछताछ की थी। संभवतः दिल्ली से आए अधिकारी और पटना जोनल ऑफिस के जो अधिकारी हैं ई डी के, वो आज उपस्थित हो तेजस्वी के सामने में और तेजस्वी से पूछताछ कर सकेंगे। और यहाँ लॉयर्स की टीम, जो जिस गाड़ी में तेजस्वी बैठे थे वहाँ चार चार लॉयर्स जो है वो बैठे थे। इसके साथ साथ मनोज झा भी यहाँ से गए हैं। तो कहीं ना कहीं तेजस्वी को भी पहले से प्लानिंग करनी थी और यही वजह है कि आज थोड़ी देरी हुई है। और पूरी, क्योंकि उनको पता है कि सवालों का सामना करना पड़ेगा, उनको जवाब देना होगा, चाहे वो जैसे दे, जवाब तो देना है, क्योंकि टाइमिंग जो है वो भी लैंड फॉर जॉब स्कैम को लेकर के और टाइमिंग ये सब कुछ पहले से तय था। और ऐसे में लॉयर्स की टीम यहाँ से गई है। तेजस्वी भी पूरी तरीके से तैयार है। क्या कुछ सवाल अंदर पूछे जाते हैं और जो इनपुट्स मिलेगा वो हम बताएंगे, लेकिन फिलहाल इस वक्त की बड़ी खबर यही है कि तेजस्वी यादव आज ई डी दफ्तर पहुंचे हैं। इससे पहले बाईस दिसंबर और पांच जनवरी ये दो तारीख थी जब तेजस्वी को समन भेजा गया था, उनको पूछताछ के लिए कहा गया था। हालांकि वो बार बार ये कहकर टालते रहे कि ये लोकसभा चुनाव है, इसी वजह से ये सब उनके साथ हो रहा है, लेकिन आज ई डी से सामना होगा तेजस्वी का।
जी
जी।
ठीक है निधिश्री, मैं लौट रही हूँ आपके पास। शशांक इस वक्त सीधे हमारे साथ जुड़ गए हैं। शशांक, क्योंकि ई डी दफ्तर के बाहर ही मौजूद हैं, शशांक क्या वहां पर तेजस्वी यादव पहुंच चुके हैं? अपडेट क्या मिल रहा है वहां से?
जी बिल्कुल, चार से पांच मिनट में तेजस्वी जो है यहाँ पे ई डी के जोनल ऑफिस पहुंच जाएंगे। राबड़ी आवास से वो निकल चुके हैं। राजद के तमाम नेता कार्यकर्ता यहीं पे मौजूद है, लेकिन ये लोग फ्रंट साइड में आगे गए हैं तेजस्वी के साथ, वहां से यहाँ चलते हुए वो लोग आएंगे। तो सभी बड़े नेता अभी भी यहाँ पे मौजूद है। करीब आठ से नौ घंटे तक आज तेजस्वी से पूछताछ चल सकती है। कल भी लालू से नौ घंटे से ज़्यादा पूछताछ हुई थी। जो लैंड फॉर जॉब स्कैम मामला है उसमें देखिए यही ई डी दफ्तर है, यहाँ पे सुरक्षा बढ़ा दी गई है, सी आर पी एफ के जवान यहाँ पे तैनात है। पटना के कोने कोने से और जो पास के जिले हैं वहां से आर जे डी के तमाम कार्यकर्ता जो हैं वो यहाँ पे पहुंचे हैं। इन लोगों का कहना है कि फंसाने की कोशिश हो रही है, लेकिन ये मामला बहुत पुराना है और जांच पहले से चल रही है। हम आर जे डी के कार्यकर्ता सब हमारे साथ हैं। तेजस्वी यादव पहुंचने वाले हैं, क्या लग रहा है गिरफ्तारी हो भी हो सकती है?
गिरफ्तारी कैसे? गिरफ्तारी नहीं होगी, कैसे गिरफ्तारी होगी? उनकी गलती क्या है?
आप निर्दोष मानते हैं?
निर्दोष हैं वो, बिल्कुल निर्दोष हैं सर।
अच्छा, आर जे डी प्रवक्ता एजाज अहमद है, वरिष्ठ नेता एजाज जी, तेजस्वी दो से चार मिनट में यहाँ पहुंच जाएंगे। आप लोग सब यहाँ आए हुए हैं नेता को सपोर्ट करने।
देखिए, नेता के प्रति विश्वास प्रकट करने, उनको समर्थन देने, और सबसे बड़ी बात यह है कि युवा लोग जो आज आंखों में आंसू लिए हुए हैं, उनको एहसास है इस बात का कि तेजस्वी जी नौकरी दे रहे थे, रोजगार दे रहे थे।
अच्छा, सुधय यादव जी आप हमारे साथ हैं। सरकार गए अड़तालीस घंटा हुआ, लेकिन उन्नीस जनवरी को ही नोटिस जारी हुआ था कि तीस को आना है तेजस्वी को।
ये सब प्लान था पूरे तरह से, समझ गए कि नहीं?
अच्छा,
प्लान करके, चूंकि सरकार भी अभी पूर्ण रूप से मतलब मेजोरिटी में नहीं है, समझ गए कि नहीं?
हाँ
सब लोग घबराए हुए हैं, जदयू के नेता भी और बी जे पी के भी नेता भी, कि हमारे विधायक लोग कहीं असहज महसूस कर रहे हैं, इसलिए ये सब परेशानी में डालने।
अच्छा देखिए तेजस्वी तेजस्वी आ गए हैं।
जी
देखिए तेजस्वी आ गए हैं, भारी संख्या में सुरक्षाकर्मी यहाँ पर तैनात हैं। तेजस्वी की जो गाड़ी है सीधे ये ईडी कार्यालय के आगे रुकेगी और वो अंदर चले जाएंगे। कार्यकर्ता काफी हैं, इसलिए यहाँ यहाँ तक पहुंचने में थोड़ी समस्या हो रही है। सभी उनके गाड़ी के आगे खड़े हो गए। कैमरा पर्सन विशाल से कहेंगे कि आप थोड़ा और आगे आइए और नजदीक से तस्वीरें दिखाइए। देखिए पुलिस की गाड़ी आगे आगे है जो उनकी सुरक्षा में रहते हैं। बस तेजस्वी ईडी दफ्तर पहुंच ही गए हैं, मात्र बीस कदम वो पीछे हैं। सभी नेता जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं। ये लोग कह रहे हैं कि तेजस्वी निर्दोष हैं, फंसाने की कोशिश हो रही है, ये मामला चार से नौ के बीच का है, तब तेजस्वी बच्चे थे, ये आरजेडी के नेता कार्यकर्ता कह रहे हैं। लेकिन जांच बहुत पहले से इसमें चल रही है। अब आगे क्या होता है ये देखना होगा। कल नौ घंटे से ज्यादा तक तेजस्वी कल नौ घंटे से ज्यादा तक लालू से पूछताछ हुई, आज तेजस्वी से पूछताछ होने वाली है। तो माना जा रहा है कि इनसे भी कई घंटों तक पूछताछ हो सकती है। जिंदाबाद के नारे जो हैं वो लगाए जा रहे हैं। सभी कार्यकर्ता यहाँ पे हैं, अपने नेता को निर्दोष बता रहे हैं।
कितनी संख्या होगी इस वक्त? एक बार जरा कार्यकर्ताओं की संख्या दिखाइए वहां पर जो उपस्थित हैं, और आ, कितनी संख्या होगी यह भी बताइए शशांक।
वहीं दूसरी तरफ सरकार भी इस पर भारी, बिल्कुल आपको कार्यकर्ता चार सौ पाँच सौ हैं। देखिए जिंदाबाद के नारे लगाते हुए वो अब जा रहे हैं। तेजस्वी की गाड़ी पीछे है, तेजस्वी पहुंच चुके हैं। बस दो से तीन मिनट में वो ईडी दफ्तर के अंदर चले जाएंगे, फिर उनसे पूछताछ शुरू होगी। उन्नीस जनवरी को ही उनको नोटिस जारी किया गया था कि आप तीस तारीख को आइएगा यहाँ पे, तो आज वो आ गए हैं। इसके पहले बाईस दिसंबर और पाँच जनवरी को भी उनको बुलाया गया था, लेकिन उन्होंने सरकारी कार्यक्रम में व्यस्तता का हवाला देते हुए वो आए नहीं थे। देख, वो आए नहीं थे। देखिए तेजस्वी यादव आ गए हैं, धक्का धुक्की वाली स्थिति है। अपने नेता से कार्यकर्ता यहाँ पे बात करना चाहते हैं, लेकिन गाड़ी का शीशा लगा हुआ है, जबरदस्त धक्का मुक्की यहाँ पे हो रही है। तस्वीरें देखिए, तेजस्वी इसी गाड़ी में है, आगे की तरफ बढ़े जा रहे हैं। तमाम नेता कार्यकर्ता उनकी गाड़ी को घेरे हुए हैं, जिंदाबाद के नारे भी लगा रहे हैं, कुछ विधायक लोग भी साथ हैं। देखिए तेजस्वी की गाड़ी जो है अब ईडी दफ्तर के मेन गेट पर पहुंचने वाली है और वहीं पर तेजस्वी उतरेंगे। मीडिया से कोई बातचीत वो कर नहीं रहे हैं। लालू भी कल मीडिया से बात नहीं किए थे। जितने देर लालू से कल पूछताछ हुई थी, उनके परिवार के सदस्य यहीं पर थे, खासकर मीसा भारती। तो तेजस्वी आ गए हैं, गाड़ी बीच में है, तमाम नेता जिंदाबाद जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं। बिहार का सी एम कैसा हो, इसके भी नारे लग रहे हैं कि तेजस्वी जैसा हो। तो एक एक तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं ईडी दफ्तर के आगे से। तेजस्वी की गाड़ी जो है अब देखिए मेन गेट तक जो है वो पहुंच चुकी है, लेकिन कार्यकर्ता इतने हैं कि तेजस्वी गाड़ी से अब उतर नहीं पा रहे हैं। किसी भी समय वो गाड़ी से उतरेंगे या तो गाड़ी उनकी अंदर जाएगी सीधा दफ्तर के परिसर में। देखिए सुरक्षाकर्मी जो है अब कार्यकर्ताओं को हटा रहे हैं कि उनको उतरना है, आप उतरने दीजिए, लेकिन कार्यकर्ता जो है मानने को तैयार नहीं है। तेजस्वी से मिलना चाहते हैं, जिंदाबाद के नारे लगा रहे हैं, लगातार नारेबाजी हो रही है। तेजस्वी यादव जिंदाबाद, बिहार का सी एम कैसा हो, तेजस्वी यादव जैसा हो, जांच एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है, तो तमाम बातें जो है राजद के नेता कार्यकर्ता कह रहे हैं। लेकिन देखिए तेजस्वी को गाड़ी से निकलने में दिक्कत हो रही है क्योंकि भारी संख्या में कार्यकर्ता जो है गाड़ी को पूरी तरह से घेर लिए हैं, लेफ्ट में, राइट में, फ्रंट पर, इसलिए सुरक्षा कर्मियों को भी कार्यकर्ताओं को हटाने में दिक्कत हो रही है। तो आज कितने घंटे पूछताछ चलती है, कि किस तरह के सवाल किए जाते हैं, इसी पर सबकी नजरें रहेंगी।
हम्म बिल्कुल शशांक, नजर इस पर रहेगी, लेकिन ये जो एक्सक्लूसिव तस्वीरों के जरिए हम भीड़ देख पा रहे हैं कार्यकर्ताओं की, जिनको पुलिस बल हटाने की कोशिश कर रहा है, ये तस्वीरें देखिए बहुत अहम हो जाती हैं कि समर्थन करने वाले लोग यहाँ पर आए हुए हैं।
लेकिन फिलहाल तस्वीरें देखिए, आपको मैं ई डी दफ्तर के आगे से दिखा रहा हूं।
एक तरफ सियासी तौर पर एक बड़ा झटका तेजस्वी यादव को और दूसरी तरफ मुश्किलें बढ़ती हुई। शशांक,
जी अपना सवाल दोहराइएगा।
बिल्कुल शशांक, ये तस्वीरें आप एक्सप्लेन कीजिए, तेजस्वी यादव बाहर आ गए हैं गाड़ी से।
जी बिल्कुल, कार्यकर्ता बहुत सारे हैं, आसपास के जिलों से भी पहुंचे हैं, तेजस्वी से बात करना चाहते हैं, अपनी बात रखना चाहते हैं। ये संदेश देने की कोशिश की जा रही है आर जे डी के तरफ से कि हर परिस्थिति में भी हम लोग एकजुट हैं, तेजस्वी के साथ हैं, लालू परिवार के साथ है। यही संदेश देने की कोशिश जो आर जे डी के कार्यकर्ता हैं वो कर रहे हैं। लगातार नारेबाजी यहाँ पे किए जा रहे हैं, लेकिन तेजस्वी को अंदर जाना है। ग्यारह बजे ही बुलाया गया था, ऑलरेडी वो आधे घंटे लेट आए हैं, लेकिन अब अंदर नहीं जा पा रहे हैं क्योंकि कार्यकर्ता जो हैं यहाँ पे आ चुके हैं काफी और तेजस्वी को जो है कुछ कहना चाहते हैं, अपनी बात रखना चाहते हैं। लेकिन देखिए तेजस्वी अभी भी गाड़ी के अंदर मौजूद है, धक्का धुक्की वाली स्थिति है। देखिए अब तेजस्वी बाहर निकल रहे हैं, देखिए तेजस्वी बाहर निकल रहे हैं। हम विशाल से बोलेंगे कि आपको तस्वीरें दिखाएं, बहुत धक्का धुक्की वाली स्थिति यहाँ पे। देखिए तेजस्वी गाड़ी से निकल गए, अंदर जा रहे हैं, मीडिया से कोई बात नहीं की। देखिए तस्वीरें देखिए, तेजस्वी अब अंदर घुस रहे हैं, बगल में सब सुरक्षाकर्मी है जो उनको अंदर ले जा रहे हैं। गेट खोलने में भी परेशानी हो रही है, कार्यकर्ता लगातार आगे की तरफ बढ़े जा रहे हैं। तो देखिए आर जे डी कार्यकर्ता सीधा मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि हर परिस्थिति के लिए हम लोग तैयार हैं और इस मुश्किल घड़ी में भी अपने पार्टी के साथ, अपने नेता के साथ हम लोग खड़े हैं, ये दिखाने की जो है वो कोशिश हो रही है। देखिए सुरक्षाकर्मी अब तेजस्वी को आ, सीधा अंदर ले जा रहे हैं। तेजस्वी अब अंदर दाखिल हो गए, देखिए परिसर में तेजस्वी दाखिल हो गए हैं, अब अंदर जा रहे हैं और उनसे पूछताछ जो है करीब ग्यारह पैंतालीस के आसपास से शुरू होगी। तो बहुत मुश्किल से तेजस्वी अंदर परिसर में दाखिल हुए, लेकिन कार्यकर्ता जो है लगातार जो है यहाँ पे नारेबाजी कर रहे हैं।
जी
तेजस्वी अंदर गए हैं, अब पूछताछ जल्द उनसे शुरू होने वाली है। जी
शशांक, उनके साथ कौन अंदर गया है यह भी स्पष्ट करें, क्योंकि वो गेट के अंदर दाखिल हो गए। हम लोग जानना चाहेंगे कि उनके साथ भीतर कौन गया है।
भीतर कोई नहीं गया है, तेजस्वी अकेले भीतर गए हैं। तमाम पार्टी के बड़े नेता और जो कार्यकर्ता हैं गेट के बाहर खड़ा होकर नारेबाजी कर रहे हैं। तस्वीरें देखिए, कल मीसा भारती जरूर आई थी लालू के साथ, क्योंकि लालू की तबीयत ठीक रहती नहीं है, उनको दवाइयां भी दी जाती है, लेकिन फिलहाल परिवार का हमको कोई दिख नहीं रहा है। मनोज झा जरूर आए साथ में, लेकिन उनको भी आ, अंदर परिसर में नहीं जाने दिया गया है, सिर्फ तेजस्वी गए हैं। और नियम भी यही है, जो नियम है उसी के अनुसार सब कुछ हो रहा है। हमारे साथ मुकेश रोशन है, आर जे डी विधायक। मुकेश जी, तेजस्वी आए, सारे कार्यकर्ता नारेबाजी कर रहे थे, समर्थन में खड़े, क्या संदेश देने की कोशिश है?
देखिए, आप सब लोग देख रहे हैं कि बी जे पी ये नौटंकी कर रहा है और हमारे नेता को जब जब चुनाव आता है तब तब हमारे नेता को तंग किया जाता है। ये कभी ई डी को आगे कर देता है, कभी I T को आगे कर देता है, कभी सी बी आई के आगे कर देता है। तो हमारे नेता ना तो डरने वाले हैं ना झुकने वाले हैं।
भारी भीड़ दिख रही है कार्यकर्ताओं।
देखिए, पूरा जन सैलाब है। आप जान जाइए कि ये जनता की अदालत में हम लोग जाएंगे और जनता हम लोग को न्याय देने का काम करेगा। हम लोग ना तो झुकने वाले हैं ना डरने वाले हैं।
आप कह रहे हैं कि बी जे पी डर गई है, लेकिन उन्नीस जनवरी को नोटिस जारी हुआ था कि आज आना है, सरकार भले अड़तालीस घंटे पहले गई।
अच्छा, एक चीज बताइए, ये सब लोग प्री प्लान था कि अट्ठाईस तारीख को सरकार जो है वो शपथ लेगी, उनतीस तारीख को लालू जी को आना है और तीस तारीख को तेजस्वी जी को आना है। ये सब प्री प्लान था। ये सब ये सब बी जे पी के लोग पहले से जान रहे थे कि ये जब तेजस्वी यादव जी को जब जब तंग करेंगे तभी हम लोग को चुनाव में फायदा होगा। लेकिन जान जाइए, न लालू जी डरने वाले हैं न तेजस्वी जी डरने वाले हैं।
अच्छा, हमारे साथ और भी आर जे डी के नेता इजराइल मंसूरी मंत्री थे। इजराइल मंसूरी जी, आप लोग टाइमिंग पे सवाल उठा रहे हैं कि अड़तालीस घंटे पहले सरकार गई या पूछताछ के लिए बुलाया गया, लेकिन नोटिस तो उन्नीस जनवरी को जारी हुआ था कि आना है आप लोग को।
ये पटकथा लिखी जा रही थी, ये पूर्व प्लानिंग था, लेकिन हम लोग डरने वाले नहीं हैं। हम वीर लालू यादव और तेजस्वी यादव के सिपाही हैं। अब जनता जन संग्राम होगा, देखते हैं कौन वीर बलिदानी है, किसके धमनी में खून और किसके धमनी में।
अब लड़ाई ठनक गई।
एकदम जनता के बीच हम लोग जाने का काम करेंगे और जनता इसका न्याय करने का काम।
आप लोग भारी संख्या में यहाँ पे पहुंचे, मतलब ये दिखाने की कोशिश है कि आप लोग एकजुट हैं, अपने पार्टी नेता के साथ हैं।
एकदम पूरी इंटैक्ट है पूरा बिहार का छात्र, नौजवान, बेरोजगार, जिनको रोजगार मिल रहा था वो तमाम लोग बिहार के लोग मायूस है और तम लोग सब लोग वीर तेजस्वी की तरफ निगाह करके देख रहे हैं।
लालू लालू यादव से भी नौ घंटे से ज्यादा पूछताछ हुई थी, आज तेजस्वी से भी लंबी पूछताछ हो सकती है। क्या लगता है कि गिरफ्तारी भी संभव है या नहीं, या सिर्फ डराने की कोशिश हो रही है, क्या लग रहा है?
देखिए, जो अभी तक को जो स्थिति रहा है, ये लोग जब जब चुनाव आता है तब तक जो है से ई डी और सी बी आई सब लगता है। इसलिए बिहार की जनता डरने वाले नहीं है और लालू प्रसाद यादव जी गरीबों के मसीहा रहे हैं और उनके वीर तेजस्वी तेजस्वी यादव गरीबों की सामाजिक न्याय की बात करने वाले लोग झुकने वाले नहीं है किसी।
आप लोग ये कहते हैं कि दो हज़ार चार से नौ तक का ये मामला है जब तेजस्वी बच्चे थे, लेकिन आरोप तो ये है कि लालू जी रेल मंत्री थे, लोगों को नौकरी दे रहे थे और जो जो लोग नौकरी पा रहे थे वो लोग करोड़ों की जमीन सस्ते दाम में लालू परिवार को बेच रहे थे।
अच्छा, ये आप ही बोल रहे हैं अभी आप ही बोल रहे हैं कि तेजस्वी जी बाल्यावस्था में, ना ना आप भी अभी बोल रहे हैं ना, और जग जाहिर है बीस बाईस बरस पहले का केस है और उस समय तेजस्वी जी किस उम्र में थे ये सब जनता देख रही है।
ये आप लोग कहते हैं सर।
हम लोग जनता के,
आरोप यह है ना कि जिन लोगों को नौकरी मिली उन्होंने सस्ते दाम पे तेजस्वी को जमीन दी, आरोप तो यही ना है सर।
अरे तेजस्वी जी उस वक्त क्या जाने गए हैं, तेजस्वी जी तो बाल्यावस्था में थे। ये साजिश किया जा रहा है, मोदी सब लोग डरे हुए हैं तेजस्वी जी से, एक तेजस्वी सब पर भारी पड़ रहा है अभी।
रेल मंत्री सुनिए, हम कल्याणपुर से विधायक हैं राष्ट्रीय जनता दल के, मनोज कुमार यादव।
क्या नाम है?
तेजस्वी रेल मंत्री नौकरी देते हैं, कितना लोग को नौकरी, सब झूठा है, चरित्र हनन का काम है। भाजपा आर एस एस के लोग जब जीतते हैं नहीं लड़ाई में तो चरित्र का हनन करते हैं, दबाते हैं, ई डी सी बी आई के बल पर पार्टी को तोड़ते हैं, जबरदस्ती जेल में चलने वाला नहीं है बिहार में। सब लोगों को गर्व है Tejashwi ji A to Z के नेता है और ये किसी के बस में नहीं है कि ई डी और सी बी आई से रोक दे, नहीं रुकेगा, डरने वाले लोग हैं जी।
मैंने किसी भी परिस्थिति में डरेंगे नहीं, आपका ये कहना है।
जब लालू जी नहीं डरे तो तेजस्वी जी डरेंगे? हम लोग कर्पूरी ठाकुर के वंशज हैं, जे पी के हैं, लोहिया के अनुयायी हैं, समाजवादी लोग हैं, हम लोग डर जाएंगे? ये बहुरूपिया से डर जाएंगे हम लोग? कोई नहीं डरेगा, ये लोग मिट्टी में मिल जाएगा।
ऐसा तो नहीं ना है कि सिर्फ लालू परिवार पे जांच एजेंसियां शिकंजा कस रही हैं, अरविंद केजरीवाल भी जांच चल रहा है, हेमंत सोरेन तो गायब ही हो गए हैं।
अरे जो इनके विरोध, अरे भैया जो जो इनके विरोध में बोलेगा उस पर शिकंजा ये लोग कसेगा। ये लोग पार्टी को तोड़ता है, डरवाता है, ये लोग हिटलर का वंशज है। ये जब अंग्रेज का सूरज अस्त हो गया तो मोदी क्या है, इनका भी सूरज अस्त होगा और नहीं चलेगा, ये लोग भी मिट्टी में मिल जाएंगे।
नरेंद्र मोदी दो दिन पहले सत्तर हजार करोड़ के घोटालेबाज को बनाए दो दिन बाद। तो देखिए, आर जे डी के जो भी नेता हैं सीधा कह रहे हैं कि जांच एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
यही रटा रटाया बयान ये लोग बार बार देते हैं जब भी जांच एजेंसियां शिकंजा कसती हैं। जी
स्वागत है आपका। देखिए बड़ी जानकारी, ई डी दफ्तर पहुंच चुके हैं तेजस्वी यादव। ई डी दफ्तर के बाहर आर जे डी समर्थकों की भारी भीड़ है। लैंड फॉर जॉब स्कैम के मामले में पूछताछ होनी है और तेजस्वी यादव पहुंच चुके हैं ई डी दफ्तर। कल लालू यादव से पूछताछ हुई थी तकरीबन नौ घंटे की और आज तेजस्वी यादव से लंबी पूछताछ होने के आसार नजर आ रहे हैं। लेकिन ई डी दफ्तर के बाहर समर्थकों की भारी भीड़, जिनके मन में गुस्सा है, जो कह रहे हैं कि तेजस्वी यादव का कोई कसूर नहीं, उन्हें जबरदस्ती फंसाने की कोशिश की जा रही है। ये तस्वीरें देखिए लगातार सामने आ रही हैं और सीधा आपको लेकर चलते हैं शशांक के पास, जो ई डी दफ्तर के बाहर ही मौजूद हैं। शशांक, आप वहां पर नेताओं से बातचीत भी कर रहे थे, समर्थकों से बात कर रहे थे, बहुत गुस्सा उनके मन में नजर आ रहा है इस कार्रवाई से।
देखिए, लोग साफ तौर से कह रहे हैं कि चुनाव आ रहा है इसलिए जो है लालू परिवार को फंसाने की कोशिश हो रही है, जांच एजेंसियों का दुरुपयोग हो रहा है। लेकिन बड़ी बात यह है कि हर बार जब जांच होती है, पूछताछ के लिए बुलाया जाता है, तो ये लोग इसी तरह की बयानबाजी करते हैं। हमारे साथ आर जे डी के और भी नेता हैं, हम बात करेंगे। आप तो एम एल सी भी हैं, ये बताइए तेजस्वी से पूछताछ शुरू हो गई है, किसी तरह का डर आप लोग को या क्या कहना चाहेंगे?
लालूवादी कभी डरते नहीं हैं।
गोडसेवादी डरते हैं। गोडसे एक कायर व्यक्ति था जिसने गांधी की हत्या की, इसलिए उनके जो मानने वाले, उनके जो चाहने वाले, उनके जो वंशज है वो डरपोक हैं। और रहा सवाल तेजस्वी यादव और लालू यादव जी को जिस तरह से ईडी के द्वारा परेशान किया जाता है, तो आप जानते हैं कि इलेक्शन से पहले जो पार्टी होती है वो अपने अपने गठबंधन को ठीक करती है, उसको अपना काम बांटती है, तो ईडी भी उनका गठबंधन का एक हिस्सा है, वो अपने काम पे लगा दिया गया।
लेकिन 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 जांच तो पहले से चल रही है ना।
वही तो बात तेज हो गई ना। आप समय देखिए ना, सारी चीज को मिलाइए, कब क्या हुआ कब क्या हुआ सब देख लीजिए ना। और भाजपा जानती है कि भाजपा के विषैले दांत को तोड़ने का मादा किसी में है तो वो लालू यादव तेजस्वी यादव जी में है, इसलिए भाजपा डरती है।
तो आप ये कहना चाह रहे हैं कि किसी भी परिस्थिति में आप लोग घबराने वाले नहीं हैं।
ठीक है शशांक, आ गई बात।
कोई, मैंने कहा गांधी के लोग कभी घबराने वाले हैं, लालूवादी कभी घबराने वाला है?
और आक्रमण जो है वो लगातार किया जा रहा है सत्तारूढ़ दल जो केंद्र में है और वहां पर भी अब बीजेपी के ऊपर, ये हमने देखा और सुना।
आप क्या बात कर रहे हैं?
देखिए एक बड़ी जानकारी, जहां केरल में पीएफआई के पंद्रह सदस्यों को मौत की सजा, ये बड़ा अपडेट आप तक पहुंचा रहे हैं। केरल में पीएफआई के पंद्रह सदस्यों को मौत की सजा का ऐलान केरल की कोर्ट ने पंद्रह लोगों को यह सजा सुनाई है। बीजेपी नेता की हत्या के दोषियों को सजा का ऐलान हुआ है। पीएफआई से जुड़े पंद्रह सदस्यों को मौत की सजा का फरमान केरल की कोर्ट की तरफ से।
ये बड़ी खबर, केरल की कोर्ट ने पंद्रह लोगों को सुनाई है सजा। दो लोगों की हत्या के मामले में यह हत्या हुई थी उन्नीस दिसंबर दो हज़ार इक्कीस को।